लगाइए कि सरकार ने एक बहुत बड़े लेवल पर ये फर्स्ट ऑफ अ काइंड मैं बता दूं टेंडर जारी किया है, जहां पहली बार इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स के लिए इस तरीके का पहला टेंडर है इनफैक्ट ये सरकार की तरफ से। और जो ओ ई एम से इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर खरीदने के लिए उन्होंने प्रस्ताव मंगाया, बताया बजाज, टीवीएस और you know Mahindra and Mahindra trio. देखिए आपको उसका रिस्पांस भी बहुत स्ट्रांग दिखा है। अभी हाल ही में उन्होंने भी महिंद्रा की three wheeler electric three wheeler जो लॉन्च की उस पर भी बढ़िया उनको you know sales दिख रही है। तो इनके ऐसी कंपनीज के लिए बेहद अच्छी खबर है, क्योंकि इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर अगर आप देखिए कन्वेंशनल थ्री व्हीलर से कंपेयर करें तो उसका जबरदस्त फायदा है from the point of running cost. Almost forty five से पचास परसेंट कॉस्ट कम होती है उसको यूज करने में। और गवर्नमेंट का ये you know focus है कि सब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ अब हम पुश करें और मोबिलिटी, लास्ट माइल कनेक्टिविटी के लिए थ्री व्हीलर से बेहतर कोई विकल्प नहीं है। तो ये थ्री व्हीलर्स देश भर में अलग अलग कामों के लिए इस्तेमाल होगा, कचरे के के लिए, पैसेंजर ऑटो, आजीविका देने के लिए या इस्तेमाल होगा। यहाँ बहुत सारे आ, आ, सरकार ने यहाँ पे प्रावधान किए हैं। और सबसे बड़ी बात है जो फेम टू पॉलिसी सरकार ने अनाउंस की थी, जहां पर बहुत सारी छूट और रियायतें दी गई हैं, इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर के लिए बहुत ही बढ़िया प्रोविजनिंग है। और उसी उसी के तहत आप देखिए यहाँ एक लाख इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स की प्रोक्योरमेंट सरकार कर रही है। इनफैक्ट मुझे ये बताया जा रहा है ये तो पहला कदम है, इसके बाद और भी इस तरीके के आप टेंडर्स देखेंगे, क्योंकि खपत बहुत है और इसकी डिमांड भी आगे आने वाले समय में बहुत बढ़ते हुए नजर आएगी। तो सी सी एस एल मैं बता दूं दर्शकों को कि ये है कन्वर्जेंस एनर्जी सर्विसेज लिमिटेड, जो कि सब्सिडरी है, जिसे आप बेहतर जानते हैं energy efficiency service limited E E S L, जो कि पब्लिक सेक्टर कंपनीज के एक जॉइंट वेंचर है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर। तो ये सरकार की एक एंटिटी है जो प्रोक्योर करने की इसमें एक बड़ा टेंडर जारी कर दिया। और ये खबर जैसे हम बात कर रहे हैं ये ऑफिशियल भी सर आ गई है।